हेलो दोस्तों, मैं पारस यादव आपका स्वागत करता हूं आपके अपने फेवरेट यूट्यूब चैनल FanBlaze पर। आशा करता हूं आप सब स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज मैं आपके लिए FanBlaze की ओर से लेकर आया हूं एक और क्रिकेट मैच की जानकारियों से भरा वीडियो। इन जानकारियों का प्रयोग करके आप मेगा ग्रैंड लीग और दूसरे बहुत से कॉन्टेस्ट जीत सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करेंगे दी हंड्रेड टूर्नामेंट के थर्टी सेकेंड मैच की, जो कि खेला जाएगा Welsh Fire versus London Spirit के बीच में 18 अगस्त को रात 11 बजे भारतीय समय अनुसार कार्डिफ के सोफिया गार्डन्स मैदान पर। इससे पहले हम अपने मैच preview पे चले दोस्तों, मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए और साथ ही घंटी यानी बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। और हाँ, अगर आपने अभी तक हमारी FanBlaze ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। आप FanBlaze ऐप को डाउनलोड कीजिए, जहां आपको मिलेगी फैंटेसी स्पोर्ट्स की न्यू अपडेट्स। और साथ ही हमारे social media handles Instagram, Facebook and Telegram के लिंक्स भी मिलेंगे, जिनको आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए फॉर ऑल न्यू इन्फॉर्मेशन। अब चलते हैं अपने मैच preview पे। सबसे पहले बात करेंगे ग्राउंड पिच रिपोर्ट की। यहाँ की पिच फास्ट बॉलर को अच्छी खासी हेल्प प्रोवाइड कराती है, स्पेशली स्विंग और स्विंग बॉलर को यहाँ अच्छी खासी मदद मिलती है और कुछ हेल्प स्पिनर्स के लिए होती है। बैटिंग यहाँ ईजी होती है later half of the match में, दोनों इनिंग्स में, स्पेशली इन सेकंड इनिंग्स में, इसलिए यहाँ साइड चेजिंग प्रेफर करती है। लास्ट उनसठ मैचों की बात करें दोस्तों तो एवरेज स्कोर रहा है डेढ़ सौ से एक सौ सत्तर के बीच में। फर्स्ट मैच जीते हैं तेईस, सेकंड जीते हैं इकतीस, दो मैच टाई रहे हैं, तीन का कोई नतीजा नहीं आया है। लास्ट मैचेस की बात करें जो इस टूर्नामेंट में खेलेंगे इस ग्राउंड पर, छः अगस्त को सबसे पहले मैच खेला गया Welsh Fire versus Trent Rocket के बीच में, जहां ट्रेंट रॉकेट्स ने छः विकेट से मैच जीत लिया। Welsh Fire की तरफ से टॉप परफॉर्मर रहे ग्लेन फिलिप, जिन्होंने पचास रन की शानदार पारी खेली। लुइस डुप्लोए तीस रन का योगदान दिया और बॉलिंग से कैज अहमद ने दो विकेट लिए। इससे पहले इकतीस जुलाई को मैच खेला गया Welsh Fire versus Manchester Original के बीच में, जहां मैनचेस्टर ओरिजिनल ने सात विकेट से मैच जीत लिया। Welsh Fire के तरफ से टॉप परफॉर्मर रहे Lewis du Plooy forty three run, Matthew Critchley thirty run not out plus one wicket और बॉलिंग से जिमी निशम ने एक विकेट लिया। इससे पहले Welsh Fire versus Southern Brave के बीच में सत्ताईस जुलाई को मैच खेला गया, जहां पर Welsh Fire ने एक सौ पैंसठ रन बनाए पहले बैटिंग करते हुए। जवाब में साउदर्न ब्रेव एक सौ सैंतालीस रन ही बना पाया और Welsh Fire ने मैच अठारह रन से जीत लिया। Welsh Fire की तरफ से टॉप परफॉर्मर रहे जॉनी बेयरस्टो बहत्तर रन, बेन डकेट ने कप्तानी तिरपन रन की शानदार पारी खेली और बॉलिंग से डेविड पेन ने दो विकेट लिए और जिमी निशम ने तीन विकेट लिए। तीनों मैच में आप देख सकते हैं कि चेजिंग साइड को एडवांटेज रहा है। तीन में से दो मैच चेजिंग साइड ने जीते हैं और एक मैच बैटिंग फर्स्ट ने जीते हैं। और यहाँ पेसर्स का अच्छा खासा बोलबाला है, उनको अच्छी खासी मदद मिलती है, जो आप विकेट फॉलन रेशियो में दे सकते हैं। बीस विकेट मिले हैं पेसर को और दस विकेट मिले हैं स्पिनर्स को। तो कम से कम तीन पेसर और एक रिस्ट स्पिनर आप अपनी टीम में रखें। अब देखते हैं मौसम का हाल। मौसम का हाल ठीक है, ओवरकास्ट कंडीशन रहेगी, बारिश की कोई संभावना नहीं है, इसका कोई खेल पर असर नहीं पड़ेगा।
वेन्यू टॉप परफॉर्मर की बात करें दोस्तों, वेल्सफेयर की तरफ से इस वेन्यू पर टॉप परफॉर्मर है David Lloyd, third highest run score on this venue, उनतीस मैचों में सात सौ चालीस रन बनाए हैं, छब्बीस की शानदार एवरेज से हाई स्कोर है ninety seven. Mega grand league के कैप्टन वाइस कैप्टन की पिक रहेंगे, जैसे हमारी कल की पिक टॉम कोलर कैडमोर ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया। और दोस्तों कल का मैच हमारा काफ़ी शानदार गया, जहां पर हमारे मेगा ग्रैंड लीग के कैप्टन वाइस कैप्टन की pick Liam Livingstone, vice captain Benny Howell ने काफ़ी शानदार परफॉर्म किया और हमारी डिफरेंट पंट पिक दूसरी टीम से टॉम कोलर कैडमोर ने काफ़ी शानदार परफॉर्म किया। अगर आपने वीडियो के एनालिसिस को फॉलो किया होगा तो आपको जरूर फायदा होगा। अब बात करते हैं वेल्सफेयर की तरफ से टॉप परफॉर्मर्स की इस वेन्यू पर। इयन कॉकबर्न हमारे सेंटेंस हाईएस्ट रन स्कोरर है, नौ मैचों में एक सौ तिरासी रन बनाए, छब्बीस की एवरेज से हाई स्कोर रहा है तिरपन। डेविड लॉयड और इयन कॉकबर्न आपके डिफरेंट पिक रहेंगे ग्रैंड लीग में और स्मॉल लीग में, दोनों में, दोनों का इस वेन्यू पर रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है। Tom Banton twenty seven highest scorer और दिस वेन्यू, चार मैच में एक सौ अठारह रन बनाए, उनतीस की शानदार एवरेज से हाई स्कोर है चौंसठ। बेन डकेट तीन मैचों में सतानवे रन बनाए, बत्तीस की एवरेज से हाई स्कोर है तिरपन। अगर टॉप ऑर्डर से आप दोनों ओपनरों को मिस करें तो बेन डकेट और ग्लेन फिलिप्स को एक ही टीम में रखें। David Payne twenty second highest wicket taker on this venue, दस मैचों में सात विकेट लिए हैं, सैंतीस की एवरेज से। Ryan Higgins twenty fifth highest wicket taker on this venue, छह मैचों में छह विकेट लिए हैं, पच्चीस की एवरेज से। अगर आप वेल्सफेयर की फेवर में टीम बना रहे हैं तो वेन्यू टॉप परफॉर्मर को जरूर कंसीडर कीजिएगा। अब बात करते हैं London Spirit की तरफ से इस वेन्यू पर टॉप परफॉर्मर्स कौन है। यूएन मॉर्गन चार मैचों में एक सौ उनसठ रन बनाए हैं, तिरपन की शानदार एवरेज से हाई स्कोर है सेवेंटी फोर। ग्रैंड लीग की आपकी कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे। रवि बोपारा पांच मैचों में एक सौ चौहत्तर रन बनाए, सतासी की शानदार एवरेज से हाई स्कोर एट्टी वन और पांच मैचों में नौ विकेट लिए हैं, चौदह की एवरेज से टू फॉर भी इसी वेन्यू पर लिया है। यूआर मॉर्गन और रवि बोपारा को एक टीम में जरूर रखें और as a captain vice captain grand league में जरूर ट्राई करें। रोले वेंडरमर छह मैचों में नौ विकेट लिए हैं, पंद्रह की शानदार एवरेज से थ्री फॉर भी इसी वेन्यू पर लिए हैं और लास्ट मैच में भी काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस करके आ रहे हैं। वेन्यू रिकॉर्ड भी काफ़ी शानदार है। स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग की मस्ट पिक रहेंगे। क्रिस वुड इस मैच में अगर खेलते हैं तो आपकी ग्रैंड लीग की पंट पिक रहेंगे। लेफ्ट आर्म फास्ट बॉलर चार मैचों में आठ विकेट लिए, सतारह की एवरेज से फोर फोर भी इसी वेन्यू पे लिया है। London Spirit की फेवर में टीम बनाएं तो क्रिस वुड वेंडरमर्व को टीम में जरूर रखें। अब बात करते हैं दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल पर स्टैंडिंग। दोनों टीमें टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी हैं। ये मैच उन केवल अपने सम्मान के लिए खेलेगी। और बात करें वेल्सफेयर की तो सात मैचों में से दो मैच जीते हैं, पांच हारे हैं। लास्ट के पांच मैच हार के आ रहे हैं, उनके पॉइंट है चार। London Spirit की बात करें सात में से एक मैच जीते हैं, पांच मैच हारे का कोई नतीजा नहीं रहा। लास्ट का मैच हारे हैं, उससे पहले एक मैच जीता है। तो दोनों टीमें टूर्नामेंट से बाहर हो चुकी हैं और इस मैच में एक्सपेरिमेंट भी करेंगी अपनी टीम्स में। लेकिन वेल्सफेयर का ये होम वेन्यू है और उनका इस वेन्यू का अच्छा खासा अनुभव है, तो वेल्सफेयर को इस मैच में एडवांटेज रहेगा London Spirit के कंपैरिजन में। अब बात करते हैं दोनों टीमों की प्रोबेबल इलेवन की। वेल्सफेयर की प्रोबेबल इलेवन इस प्रकार रह सकती है। इस टीम में एक बदलाव हो सकता है, ग्रैम वेट की जगह मैथ्यू क्रेटी टीम में आ सकते हैं और ल्यूक फ्लेचर की जगह टीम रयान हिगिंस को मौका दे सकती है। जो भी टीम में आए आपकी ग्रैंड लीग की डिफरेंशियल पिक होंगे। अब बात करते हैं वेल्सफेयर की तरफ से मस्ट पिक की। टॉम बेंटन हमारी मस्ट पिक होंगे, जिनका रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, पर विकेट कीपिंग से भी आपको बैटिंग के साथ पॉइंट दे सकते हैं। डेविड लॉयड ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग के मस्ट पिक रहेंगे, जिनका वेन्यू रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी शानदार है और ग्रैंड लीग की कैप्टन की चॉइस रहेंगे। इयन कॉकबेन वन डाउन पे आ रहे हैं और रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार चल रहा है, वेन्यू रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है, ये भी आपकी ग्रैंड लीग और स्मॉल लीग की डिफरेंट पॉइंट पिक रहेंगे। बेन डकेट हमारे थर्ड मस्ट पिक रहेंगे, कैप्टनसी करिए टीम के रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है और वेन्यू का भी अच्छा खासा अनुभव है। ग्लैन फिलिप्स जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार है, वेन्यू फॉर्म भी काफ़ी शानदार है, ये भी आपके मस्ट पिक रहेंगे। और एक टीम ऐसी ट्राई करिए जहां पर आप वेल्सफायर के दोनों ओपनर में से एक ओपनर को छोड़ें और बेन डकेट और ग्लैन फिलिप्स को उस टीम में जरूर रखें। जिमी नीशम हमारी फिफ्थ मस्ट पिक रहेंगे, जिनका रिसेंट बॉलिंग फॉर्म काफ़ी शानदार है और वेन्यू रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। Qais Ahmad wicket taking leg break bowler हमारे सिक्स मस्ट पिक रहेंगे, स्पेशली अगर ये सेकंड बॉलिंग करते हैं तो। ग्रैंड लीग की पंट पिक की बात करें दोस्तों तो ल्यूस डुप्ले हमारी बैटिंग सेक्शन से ग्रैंड लीग की पंट पिक होंगे। बॉलिंग से डेविड पेन, ल्यूक फ्लेचर हमारी ग्रैंड लीग की पंट पिक होंगे। अब बात करते हैं London Spirit की प्रोबेबल इलेवन की। इस टीम में एक बदलाव हो सकता है, ब्लैक लियोन की जगह टीम क्रिस वुड को मौका दे सकती है। और मस्ट पिक की बात करें दोस्तों, एडम रोजिंगटन हमारी मस्ट पिक रहेंगे जो काफ़ी रिसेंटली अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और विकेट कीपिंग से भी आपको पॉइंट दे सकते हैं। सेकंड मस्ट पिक रहेंगे यूएन मॉर्गन, जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है और वेन्यू रिकॉर्ड भी काफ़ी शानदार है। रवि बोपारा बॉलिंग भी करा रहे हैं और रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक और वेन्यू रिकॉर्ड काफ़ी शानदार है, ये भी हमारी मस्ट पिक रहेंगे स्मॉल लीग और ग्रैंड लीग दोनों में। डेविड विज जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार चल रहा है बॉलिंग से और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकते हैं, ये हमारी फोर्थ मस्ट पिक रहेंगे। फिफ्थ मस्ट पिक रहेंगे रोल ऑफ वेंडरमर्व, जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा चल रहा है बैटिंग और बॉलिंग से और साथ में वेन्यू रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा है। सिक्स मस्ट पिक रहेंगे ब्रैड व्हील, जिनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी शानदार चल रहा है। ग्रैंड लीग की पंट पिक की बात करें दोस्तों, अगर आप एडम रोजिंगटन को ड्रॉप करते हैं उस टीम में जॉय डनली और जोश इंग्लिस को एक साथ रखें, दोनों ग्रैंड लीग की पंट पिक होंगे। और नीचे से बॉलिंग से ब्लैक, क्यूलन और क्रिस वुड में जो भी खेलेगा वो आपकी ग्रैंड लीग की पंट पिक होंगे। और अगर मेसन करें सेकंड बॉलिंग कराते हैं इस पिच पर तो आपकी ग्रैंड लीग की डिफरेंट पंट पिक होंगी। अब बात करते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन पिक्स की। वेल्सफेयर की तरफ से सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे Ben Duckett, Glenn Phillips. Different captain vice captain की चॉइस रहेंगे Tom Banton, Jimmy Neesham. Mega GL captain vice captain की चॉइस रहेंगे कायज अहमद, डेविड लॉयड। अब बात करते हैं London Spirit की तरफ से कैप्टन वाइस कैप्टन की क्या चॉइसेस रहेंगी। सेफ कैप्टन वाइस कैप्टन की चॉइस रहेंगे Adam Rossington. Different captain vice captain की चॉइस रहेंगे Ravi Bopara, Eoin Morgan, Roelof van der Merwe. Mega GL captain vice captain choice रहेंगे डेविड विस, जोश इंग्लिस। अब बात करते हैं क्या रहेगी हमारी match prediction strategy for mega GL small league head to head contest and BalleBaazi fantasy teams. Match prediction की बात करें दोस्तों तो वेल्सफेयर फेवरेट रहेगा इस मैच को जीतने के लिए, क्योंकि अपने होम वेन्यू पर खेल रहा है और अपने होम वेन्यू पर मैच जीतकर अपनी ऑडियंस को विनिंग गिफ्ट देना चाहेंगी। स्ट्रेटजीज की बात करें दोस्तों तो छः पाँच का बैलेंस को ट्राई करना चाहिए, जहाँ हमें captaincy in form top order batsman को देनी चाहिए, vice captaincy wicket taking allrounder को देनी चाहिए। मेगा जीएल कॉन्टेस्ट में हमें सात चार का रेशियो में दोनों टीमों के फेवर में टीम बनानी चाहिए, specially in favour London Spirit, जहां कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी हम bowling allrounder like Roelof van der David Wiese को दें, वाइस कैप्टनसी हम ओपनर या विकेट टेकिंग बॉलर को भी दे सकते हैं। अगर मेगा के जीएल में आप यूनिक टीम ट्राई कर रहे हैं तो दोनों टीमों के इनफॉर्म टॉप ऑर्डर बैट्समैन को लें और wicket taking bowler specially fast bowler, opening and death bowler को टीम में लें और साथ में एक आधा रिस्ट स्पिनर इंपॉर्टेंट रखें। और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी इस केस में आप दोनों टीमों से ओपनर को भी दे सकते हैं और दोनों टीमों के ऑलराउंडर्स को भी दे सकते हैं। इस प्रकार आप डिफरेंट स्ट्रेटेजी और कॉम्बो यूज़ करके BalleBaazi ऐप पर ग्यारह टीमें बनाकर मेगा ग्रैंड लीग कॉन्टेस्ट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं और अच्छी खासी विनिंग ग्रैब कर सकते हैं। अब देखते हैं हमारी टेंटेटिव BalleBaazi फैंटेसी टीम्स। टीम वन रहेगी हमारे मेगा जीएल की जो इस प्रकार है। विकेट कीपर है टॉम बेंटन, बैट्समैन है Ravi Bopara, Eoin Morgan, Ben Duckett, David Lloyd, Ian Cockbain, allrounders है Jimmy Neesham, Roelof van der Merwe, bowlers हैं Qais Ahmad, Brad Wheal, David Payne. Captaincy हमारी गई डेविड लॉयड को, वाइस कैप्टनसी गई है जिमी नीशम को। इस टीम में वाइस कैप्टनसी हम इयन मॉर्गन को भी दे सकते हैं। टीम टू रहेगी हमारी स्मॉल लीग हेड टू हेड की जो इस प्रकार है। विकेट कीपर है Tom Banton, Adam Rossington, batsman है Glenn Phillips, Eoin Morgan, Ian Cockbain, allrounders हैं David Wiese, Jimmy Neesham, Roelof van der Merwe, bowlers हैं Qais Ahmad, Blake Cullen, Brad Wheal. Captaincy हमारी गई है डेविड विज को, वाइस कैप्टनसी गई है जिमी नीशम को। वाइस कैप्टनसी आप इसमें वैंडरमर्व को भी दे सकते हैं और इवन ग्लेन फिलिप्स को भी दे सकते हैं। दोस्तों आज का हमारा वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ में हमें यह भी बताइए कि आप हमारे FanBlaze यूट्यूब चैनल पर किस तरह की और फैंटेसी स्पोर्ट्स से जुड़ी इन्फॉर्मेशन चाहते हैं। आपके दिए गए सुझाव हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंस रखते हैं। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और FanBlaze यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए खेलते रहें, जीतते रहें और मचाते रहें।